तो दोस्तों स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में आप लोगों को होलसेल बिजनेस के बारे में बताऊंगा। जी हाँ दोस्तों, बिजनेस तो सीजनली है लेकिन फ़ायदा इसमें बहुत ही ज़्यादा है। आप अगर इस बिजनेस को अच्छे तरीके से करते हैं तो इसमें आप मोटे फ़ायदे कमाते हैं, यानी बड़े फ़ायदे जो है इस बिजनेस के अंदर आपको होने वाले हैं। तो बिजनेस के रोल मॉडल को आपको अच्छे तरीके से समझना होगा, बिजनेस कैसे करना है, कैसे उसको सेल करना है, इसकी सारी जानकारी जो है आपको मिलेगी इस वीडियो में। तो आपको वीडियो को बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखना होगा और बिल्कुल शांति से देखना होगा, क्योंकि यह बिजनेस जो है आपको होलसेल वाला शुरू होने वाला है। जी हाँ, इसमें आपको दुकान नहीं लगाने हैं, आपको जो है किसान से जो है वो डायरेक्ट माल को खरीदना है और खरीद के आपको मंडी में आप चाहें तो सेल कर सकते हैं या फिर आप मार्केट में सेल करिए और सेल करके इस बीच में आपको जो है मोटे फायदे होंगे। दोस्तों किस तरीके के बिजनेस होंगे, कैसे शुरू करने होंगे, ये सारी जानकारी मैं आप लोगों को दूंगा। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि इस तरीके का जब भी हम कोई बिजनेस वाला वीडियोज़ बनाएं उसका नोटिफिकेशन आपको जाए, आप सारे मेरे वीडियोज़ को देख पाएँ। चलिए ज़्यादा समय नहीं लेते हैं, जल्दी से वीडियो का शुरुआत करते हैं और आपको होलसेल बिजनेस के बारे में बताते हैं। दोस्तों आज का जो बिजनेस होने वाला है वो काफ़ी अच्छा और आपको मंडी से शुरू होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, सब्जी मंडी से, यानी कि बिजनेस जो है आपका सब्जी मंडी में होगा। आपको सब्जी का व्यापार नहीं करना है। मैंने सब्जी के बिजनेस के बारे में भी वीडियो बनाया हुआ है, आप अगर वो भी कर रहे हैं तो उसमें ज़्यादा फायदा है। लेकिन ठीक वैसे ही एक और बिजनेस के बारे में मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। बिजनेस तो सीजनली है, लेकिन आप पाँच छः महीने जो है अच्छे कमाई इसमें आप करेंगे। आपको इसमें क्या करना होगा कि आपके पास में, आपके हैंड में आप चाहे तो भाड़ा पर ले लो, या फिर अगर आपके पास एक गाड़ी हो, छोटा वाला जो, जो गाड़ी होती है जिसमें जो है सामान इधर से उधर लेके जाया जाता है, पिकअप टाइप का होता है, तो अगर आपके पास छोटा सा एक है तो आप उससे इस बिजनेस को बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं। अगर नहीं है तो आप उसको भाड़े पे भी हायर कर सकते हैं। और आपको इसमें क्या करना होगा कि आपको देहात से यानी कि किसान के पास से जो है आपको खरबूज खरीद लीजिए, खीरा खरीद लीजिए, या फिर जो है वहाँ से आप ककड़ी खरीद लीजिए, यानी कि जो भी फल जो गर्मियों के सीज़न में जो फल ज़्यादा सेल होते हैं, इस फल का आपको जो है व्यापार करना है। आप चाहें तो इसमें आम को भी शामिल कर सकते हैं, क्योंकि अभी सामने जो है आम का सीज़न आने वाला है, तो आप आम भी खरीद के कर सकते हैं। लेकिन आम का जब भी आप बिजनेस करें तो अकेले करें, केवल आम का ही करें। उसका वीडियो मैं एक स्पेशल बनाऊंगा चैनल पे, इसके बाद उसका भी वीडियो आएगा तो वो वीडियो आप देखिएगा, आपको काफ़ी पसंद आएगा। मैं उसमें बताऊंगा कि आपको आम कहाँ से उठाने होंगे सस्ते रेट में और कहाँ पर आपको सेल करने होंगे, ये सारी बातें मैं बताऊँगा। अभी फिलहाल जो मैं इस बिजनेस के बारे में बात कर लेता हूँ। दोस्तों ये क्या होते हैं कि जो नदी के किनारे जो लोग बसे होते हैं, जो गांव नदी के किनारे होते हैं, जहाँ पे रेतीली भूमि जो होती है, वहाँ पे इसका फसल जो है काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होता है। कहीं भी आप रहते हो, जहाँ भी नदी के किनारे जो लोग बसते हैं, वहाँ पे जब आप जाइएगा तो इसका खेती जो है बड़े पैमाने पे होता है और वहाँ पे जो है ये ज़्यादा सस्ता आपको मिल जाएगा। जो खीरा जो है आपके मार्केट में अगर बीस रुपये किलो बिक रहा है, मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ, इसका रेट तो अलग अलग हमेशा होते रहता है। वो मतलब जो मार्केट में बीस रुपये किलो जो खीरा सेल हो रहा है, वो अगर अब मैं आपको बता दूं कि आप वहाँ का किसान के पास से अगर आप खरीदते हैं तो वहाँ पे जो है आपको पाँच रुपये किलो मिल जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, पाँच रुपये किलो मिल जाते हैं। हो सकता है कि कहीं अगर महंगा है तो आप किसी दूसरे आ, मतलब किसान के पास कहीं दूर जो है पता कीजिए जहाँ पे आपको सस्ता मिले। मान के चलिए कि अभी जो तरबूज जो है वो आपके मार्केट में, यानी कि जो आपका मार्केट है उस मार्केट में तीस रुपये किलो हो या फिर बीस रुपये किलो हो, तो आप पता कीजिए कि तरबूज जो है सबसे सस्ते अभी कहाँ मिल रहे हैं। अलग अलग एरिया के किसान का नंबर रखिए, पता कीजिए जहाँ पे तरबूज आपको बिल्कुल सस्ते मिले। मान के चलिए कि आपको आठ रुपये के जी मिल जाए, दस रुपये के जी, पंद्रह रुपये के जी, जितना ज़्यादा सस्ता आपको मिलेगा, जहाँ भी मिले आप गाड़ी लेके वहाँ पे पहुँच जाइए। वहाँ पे जो है एक गाड़ी तरबूज तुड़वाइए और फिर जो मंडी है आपका, आपके यहाँ जो मंडी है उस मंडी के चार पांच बड़े बड़े जो होलसेलर का आप नंबर रखिए। वहीं से जब तरबूज आपका तोड़ा जा रहा है और तोड़ मतलब तोड़ के वेट करके गाड़ी पे लोड किया जा रहा है, उस समय आप वहीं से फ़ोन कीजिए यहाँ पे मंडी में होलसेलर के पास, आप बोलिए कि तरबूज का क्या रेट चल रहा है, तो ये रेट चल रहा है, यानी कि होलसेल का रेट कुछ अलग होता है, तो वो बताएगा कि हम होलसेल में बीस रुपये किलो खरीद रहे हैं या फिर पंद्रह रुपये किलो खरीद रहे हैं। मान के चलिए किसान के पास आपने पाँच रुपये किलो जो है तरबूज तोड़वा लिया और यहाँ पे जो है मंडी में जो है बीस रुपये किलो होलसेल में बिक रहा है, तो आप होलसेलर के पास फ़ोन करिए, पूछिए क्या रेट चल रहा है, तो वो आपको बताएगा बीस रुपये चल रहा है या फिर अठारह रुपये चल रहा है। आप उससे बात फिक्स करिए, बोलिए कि एक गाड़ी हमारे पास तरबूज है, अगर आप रेट सही दीजिएगा तो हम आपको दे देंगे। तो वो होलसेलर जो है उसके पास माल की अगर कमी होगी या फिर अभी तो सीजन ही चल रहा है तो अभी जो होलसेलर के पास लेके जाइएगा वो खरीद लेगा, तो हो सकता है कि वो थोड़ा सा आपसे बार्गेनिंग करे या फिर अगर रेट थोड़ा सा हाई है तो वो उतना पर लेने के लिए तैयार हो जाए, बोलेगा बीस रुपये किलो हम ले लेंगे आप लाइए। तो आपने मान के चलिए पाँच रुपये किलो यहाँ से तोड़वाया और वहाँ पर लेकर बीस रुपये किलो आपने बेच दिया, एक किलो पे जो है आपको पंद्रह रुपये का फ़ायदा हुआ। यानी कि अगर एक क्विंटल आप खरीद के वहाँ पे सेल करते हैं तो आपको पंद्रह सौ रुपये का फ़ायदा होता है। लेकिन जब आप गाड़ी लेके जाइएगा तो बड़ा वाला गाड़ी पे एक क्विंटल ही नहीं, कम से कम दस क्विंटल बीस क्विंटल तो जरूर ही आएगा। तो इस तरीके से आप अगर दस क्विंटल भी सेल करते हैं तो पंद्रह हज़ार रुपये आपका होता है। यानी कि जितना ज़्यादा अगर आप सेल करिएगा उतना ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा इसमें। तो दोस्तों आपको जो है इस बिजनेस को आप कई तरीकों से कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको बस इसमें इतना ही करना होता है कि आपको किसान से जहाँ पे सस्ता मिले, आपको जो भी चीज़ सस्ता मिले वहाँ से खरीदिए और वहीं से जो है आप मंडी में जो होलसेलर लोग हैं उनसे आप बात कीजिए और बात करके अपने गाड़ी से जो है माल लाइए, लेके उनको दे दीजिए, आपके पैसे मिल गए, फिर आप दूसरे जगह चले जाइए, दूसरे मंडी में चले जाइए। इस तरीके से करके आप जो है अभी जो सीजनली फल जो चल रहे हैं इनका बिजनेस करके आप अच्छा खासा प्रॉफिट कमाएंगे। अगर पर डे आप दस क्विंटल भी सेल कर देते हैं, इस हिसाब से एक मैं एक आपको टारगेट दे रहा हूं, मतलब छोटा सा मैं आप लोगों को एक आंकड़ा बता रहा हूं, इससे ज़्यादा आपको मुनाफे होंगे। लेकिन अगर आप पर डे अगर दस क्विंटल का भी अगर हेर फेर आप करते रहते हैं, अगर पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपये अगर सब पे बचते हैं तो आप सोच लीजिए कि पंद्रह हज़ार रुपये एक दिन का कमाई हो रहा है। तो दोस्तों तीस दिन का कमाई जो है आपको साढ़े चार लाख रुपये हो रहे हैं। आप इसमें जो है गाड़ी का भाड़ा काट दीजिए, उसके बाद से लेबर कॉस्ट काट दीजिए, सारे चीज़ काट के अगर आप साढ़े चार लाख रुपए महीने कमाए हैं तो इसमें से ये सारे खर्चे अगर आप छांटते हैं तो आपके पास अगर तीन लाख रुपए भी अगर बच जाते हैं तो बहुत है आपके लिए। दो लाख भी बचते हैं तो बहुत है, महीने के दो लाख रुपए तो आपको आराम से आ गए। तो बस थोड़ा सा इसमें भाग दौड़ करना होता है, थोड़ा सा मेहनत करना होता है दोस्तों, आप अच्छे खासे प्रॉफिट इसमें कमा सकते हैं। दोस्तों बिजनेस आइडिया कैसा लगा वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर बिजनेस आइडिया अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि अगला वीडियो जो है और भी धमाकेदार होने वाला है, बिजनेस रिलेटेड और भी अच्छा वीडियो होने वाला है, तो आप वो वीडियो भी जरूर देखिएगा। उसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए, ताकि वो वीडियो का नोटिफिकेशन जो है आप मिस ना कर पाएँ। और हम मिलेंगे नए वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए दीजिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।